गुजरा टाइटान स्वसेद देली कैपिटल्स की विच में जो आई पेल का मैच खेला जाएगा इसका हम इस वी सुड़े में काफे डिटेल में अनलेसिस करेंगे स्वागत आपका पर्फेक्ट लाइन अप अप्लिकेशन पर यहां पर हर एक प्लेयर को डिटेल में अनलेसि सब्सक्राइब कर देना है और विडियो को यहां पर स्टार्ट करते तो देखो यह जो मैच इसकी जो फाइनल टीम है आपको पर फेक्ट लाइनप पर ही मिलेगी इसका जो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन दोनों जगा पर दे रखाए अभी तक आप इस स्टार्ट सब्सक्राइब को यह जगा पर मिल जाते हैं तो देख लेते हम आपर विन्वेंट पीछ रिपोर्ट तो देखो यह मैच होगा कहां पे पहले तो मैच होगा यह पर श्री नरेंद्र मोधी स्टेडम पे और यहां का जो पीछ होता है आम तोर पर अगर आप देख किल होता है थोड़ से एफर्ट लगाना पड़ता है अगर थोड़ा सभी मिस्ट यहां पर हो जाता है तो यहां पर ब्राउंड पर कैच होने के चांसे जो होते हो काफी बढ़ जाते वेसे अगर आप बैटिंग और बॉलिंग का रिशु दिखोगे तो आपको बैट्समस य पर वाजन कि यहां पर होजे से ही यहां आप बैट्समस to यहां पर निंग में लगभक साथ कर देखोगे तो आपको दोस्तों का दिखा है ऐघका है कफी बड़ा स्कुर होता है दोस्तों का सब्सक्राइब के सामने को कमपैरिटिवली जो स्पीनर से वो पेसर से अच्छा गर के जाते अंधिस विन्यू और स्पीनर का यह पर रिशु इसलिए भी अच्छा है कि ग्राउंड की जो बांडरियो वो ज्यादा वड़ी अगर चक्का मारने जाता है कोई बैट्समन हेटिं मैच जीती हुई है तो इस मैच में जो भी टीम हापर चीजिंग करेगी वह आपके लिए डिफॉल्ट इंपोर्टन हो जाती है थोड़ा सा नीचे जल लेते देखो कैप्टन सी वाइस कैप्टन से अगर आप देखोगे जो इस फिन्यू पे पहले भी प्लेयर है खेलते हु को याप पर आप रिफ्रेंसेस में डाल सकते हैं जैसे शुम्मंगिल सिर्फ पाच मैचेस खेले इस वेन्यू पे जिसमें तीन बार कैप्टन मतलब ड्रिम टिम में कैप्टन वाइस कैप्टन आ चुके है इनको हमने प्रिफ्रेंसेस में डाल दिया है नूर आहिमाद एक ब बॉलिंग पॉर्ट से इंपॉर्टन प्लेयर्स तो देखो बॉलिंग में राशित खान का 61 फैंटसी पॉंट्स काइवरिज होता है इस फेन्यू पे खेलते हुए और मुहमस श्यमी का भी 48 का आपको दिखाई देखा इन दोनों प्लेयर्स को हमने आप पर प्रिफ्रेंस से करने की ज़रुवत नहीं होती है आप यहीं पे सिलेक्ट कर लो जो आपको करना है टोटल पॉइंट्स के बैसिस पर टाफ़ प्लेर्स देखो इसमें शुमंगिल हर्दिक पंडया राशित खान मौमस श्यमी यह आपको कुछ प्लेर्स दिखाई दे रहे है टोटल फैंटसी पॉंट्स राशित खान 285 टी के चार मैचेस में इननोंने 285 एंटसी पॉंट्स पॉंट्स तो यह कुछ टॉप्लेर समने लेके आपन लास्ट पाच ट्यूटैंटी मैचेस देख लेते जो फेने पर खेली गई दिखो लास्ट मैच था पहलागा था मुंबई वससे गुज तो उनके नो विकट गिर गए थे स्कोर को चेस्ट डाउन करते हुए बैटिंग बॉलिंग का रिशो गर आप कंपेर करो इस मैच में तो आपको दीख रहा है कि बैट समस्ट थोड़ी से आप इंपोर्टन्ट है बाकी आप अगर उससे पहले का मैच देखोगे तो इस मैच मे देखो जो गुज्रा टैटन्स की टीम थी उन्होंने बैटिंग फर्स्ट करते हुए 177 रन मनाए थे साथ विकट की दुक्सान थे फिर जो राजस्थां की टीम थी उसने उसे चेस्ट डाउन कर लिया था ठीक है तो यहाँ पर आईवरी स्कोर अगर बना 16780 के बीच में त 204 फिर भी कोलकाता की जो टीम थी उन्होंने उसे चेस्ट डाउन कर लिया तो दो सुरों का स्कोर भी आपर डिफेंट डेवल ने के सकते हैं क्योंकि आप पर वी चेस्ट डाउन हो चुका है इस मैच भी आपको बैट्समस इंपॉर्टन दिखाई देंगे बॉलस के कंपैर तो यह कुछ मैचे जो हमें आइडिया दे रहे है कि यह जो मैच किस दिशा में जा सकता है तो मान के चलिए आप बैट्समस जो भी अच्छे वह आपके टीम में होने चाहिए और विकेटिंग बॉलस को आपको अपने टीम में ज़रूर रखना है अब यह आपर दोनों टीम 20 मैच देखे लेते हम तो धीअ पहले तो हम देली का देख लेते देली का फॉरμ इतना खास चलनी रहा है लेकिन रिसेंटली कुछ मैची7 विजीखे हुए तो प्रोवःब्ल प्लेंग गिलों हमें आपर देली का देख लेते देखो इनकी तरफ से डेविड वार्नर ओपन करेंगे फिलिप स्वाल्ट के साथ वन्डाव नाइगे मिचल मार्श अगर आप इनकी तरफ से मिडल ओर देखोगे इसमें आपको मनिश पांडे प्रियम गर्ग सर्फरास खान अक्षर पटेल और रिपल पटेल इनकी तरफ से आपको मिडल ओर दिखाई देगा अब अगर प 139 बॉस में 63 रन की ताबर तोड पारी खिली इनका अगर आप स्ट्राइक रेट देखोगे तो 162 का ता जिसमें छे चक्के आपर शामिल थे तहीं मिचल मार्श बाकी यह दो प्लेस के ला कोई भी प्लेयर नी चला और इन दोनों के बदोलती 188 का स्कोर देली की टेम ने आ बना लिया था और अगर आप ओर ओर आल देखोगे इनकी तरफ से बॉलिंग ऑप्शन्स तो बॉलिंग उप्शन्स में देखो इशांत शर्मा एंडिक नौकिया मुकेश कुमार मिचल मार्श कुल्दी प्यादो और अक्षर पटल इनकी तरफ से आपको यहाँ पर बॉलिं बॉलिंग करके तो देखो मिचल मार्श वर्ण बैटिंग भी करेंगे तो इस मैच में कैप्टन सी वाइस कैप्टन सी के लिए आपके लिए अच्छे चोईसे होंगे अब हमारी जो सेकेंड टी में गुजरात की उनका प्रोबेबल प्लेंग लोना हमें आपर देख लेते तो देखो गोजरात की जो टीम इनकी तरफ से ओपनिंग पेर कौन होने वाला है तो देखो यहाँ पर रिद्धिमान सहा ओपन करेंगे शुम्मन गिल के साथ बंड़ाइंगे हार्दी पंडया अगर आप मिडल ओर लेखोगे तो इसमें आपको विजो शंकर डेविड मिलर इनकी तरफ से आपको मिडल ओर्डर के आप पर दिखाई देगा देखो पिछले मैच में पॉफोंस वाइस शुम्मन गिलने 49 रन मनाये ते उसके बाद विजो शंकर 51 रन सिफ 24 वाल्स में 213 अपर स्ट्राइक रेट ता और डेविड मिलर ने भी 18 बॉल में आपर 32 रन मनाय और मोहिश शर्माइन की तरफ से आपको बॉलिंग ओप्शन दिखाई देंगे मोहम श्यमी ने पिछले मैच में तीन विकेट्स निकाली थी उसके अलावा जुश्वा लेटल दो विकेट्स और नूर एहमत ने भी आपर दो विकेट्स निकाली थी एकोनमी वाइस आपर द आपके लिए कौन से होंगे इनके उपर एक कर नजर जो होती हो हम डाल लेते इसके लिए आपको आना है चिटशिट के उपर तो देखो चिटशिट पे हम आ चुके हैं देखो टोटल फैंटरसी पॉंट्स के बेसिस पर टॉप प्लेयर्स अब हम देख लेते हैं इस मैच में अक्षर पटेल शुमन गिल मिचल मार्श हर्दिक पंड्या और मोहमत श्यमी यह जो पाच प्लेयर है टॉप प्लेयर से पैंटरसी पॉंट्स दिये है शुमन गिल 325 मिचल मार्श 312 उसके बाद हर्दिक पंड्या 264 और मोहमत श्यमी 269 इनकी तरफ से कुछ परफॉमंस इस रहे है इंपोर्टन आपके लिए आइवरेज पैंटरसी पॉंट्स के विसिस पर टॉप 5 प्लेयर्स में कौन-कौन से आपको दिखाए देंगे पहले फिर से अक्षर पटेल मिचल मार्श शुमन गिल नूरहिमत और हर्दिक पंड्या अब जो प्लेयर बार बार रिपीट हो रहे हैं आपके लिए स्मॉल लिंग में एक मस्ट हैव कैटिकरी के प्लेयर है तो हम प्रिफरेंस में डाल देते हैं आपर कुछ प्लेस को जिसे अक्षर पटेल को डाल लिया है मिचल मार्श को तो डालना ही डालना है नूरहिमत को डाल लेते हैं अब देखो अक्षर पटेल लास्ट पाच मैच अगर आप उनके उठा के देखो तो हरीक मैच में 85 फेंटेसी पॉंट से आपको देखी जा रह अपनी जगा बनाते तो इसमें अक्षर पटेल फिर से एक बार शुमन गिल हर्दिक पंड्या राशित कान और मिचल मार्श वही वही प्लेयर से ठीक है अब हम गुजरा की तरफ से टॉप 5 प्लेयर्स देख लेते इसमें शुमन गिल नूरहमत हर्दिक पंड्या मोहमत श्य में इनकी तरफ से टॉप 5 प्लेयर से आपर देख लेते इसमें फिर सक्षे पर अक्षर पडेल मिचल मार्श डेविड वार्नर फिलिप स्वाल्ड और कुल्दीप यादो का नाम दिखाई दे रहा है तो आप लॉक कर सकते हो जैसे हम डेवर्नर को लॉक कर लेते हैं पर फि पर दिखाई दे रहा है सिर्फ उनके वेसे भी खेलने के चांसे सी कम है तिक है अब आप पर अपनी जो स्मॉल लिक्री टीम है वो बनाने की तरफ आगे बढ़ते देखो आपको पावर रैंकिंग फीचर के उपर आना है कि अगर आप स्मॉल लिक्री कि टीम क्रेट कर रहे हो आपको यहाँ पर काफी घल्प होगी और आप कम से कम समय में उतनी जो टीम है यहाँ पर क्रिट कर पाओगे ऑवर कियों की अशन के लगे है डेखो यहाँ पर से वो रैंक्वाइस आपके सामने है ठीक आपको करना क्या है दिखो पहले तो इस मैच में जो टॉप प्लेर से रैंक्वाइस उनके ऊपर एक नदर डाल दे तो पहले नंबर पे नाम दिखाई दे रहा है आपको चेतन सकारिया का दो नंबर पर आते शुम्मन गिल उसके पर आपको क्लिक कर देना है यह सापकी अंडरस्टेंडिंग क्लेर होती है कि ओ जो प्लेर आपके टीम में होना चाहिए नहीं होना चाहिए दिखो जो शुम्मन के लिए लास्ट दर्स मैचेस में से साथ बार ड्रिम्ट में रिचुके और बैटिंग फिस्ट में का 78 फैंट चोड़के इस मैच में जरो प्याउट हुए थे बाकी 106 और 81 इनके कुछ अच्छे परफॉमंस रहे है काफी ज्यादा और यह जो स्टार है आपको सजिस्ट करता है कि ओपलर ड्रिम्ट में भी तर ठीक है तो इन्हों ने लगातर अपनी जगा भी बनाई है दिल्ली के खि खिले है तो इनका बैटिंग फस्ट में 63 फैंटसी पॉंट का एवरेज रहा है चीजिंग में 41 का हो जाता है और इन्हों ने सेकंड लास्ट मैच में दिल्ली के खिलाब 116 फैंटसी पॉंट जब जब खेले तब तब परफॉमंस इनका अच्छा ही रहा है मतला हम एक एवर 111 154 178 के कुछ परफॉमंस इस रहे वेन्यू को देखती हुए हम इने लॉक ही करेंगे अपने टीम में सिधा ठीक है देखो आपको उन्तले इसको लॉक कर लेना होता है जो आपको काफी ज्यादा इंपोर्टन्ट लग रहे होते हैं इसलिए हमने इने लॉक कर ले मस्ट आइक रेट से इनोंने लगभग रन बनाए अपने 535 तो शुमन गिल ने बैटिंग से बहुत अच्छा किया है इस साल तो रिसेंट परफॉमंस इस भी हमने इनके देखे तो अदिखो हरी क्लियर का जो डेटा है आप परफेक्ट लाइनप पर आके देख सकते अगर हम हरी क बन जाएगा तो लिंक इन दर डिस्क्रिप्शन आप जाएगा यहां पर हरी को डिटल में देखे अपनी जो स्मॉल लिकी टीम है यहां से आप क्रेट कीजिए अब हम ग्रैंड की जो टीमें इनकी तरफ एक बार बढ़ ले थे कि कस्टम टीम बिल्डर के उपर आपको आजाना है तेखो कस्टम टीम बिल्डर आपको काफी ज्यादा हेल्प करता है लोजिकल वे में अपने टीम क्रेट करने के लिए तो चलिए हमें आप पर सिधा दो आप्शन आपके पास इसका यूज के से करना है पहले तो आप यह कम से कम समय में लौजिकल वे में बना सको देखो आहम film फे होता क्या है जब आप ड्रिम विलं पर जाते हैं बनाने के लिए तो आखरी 30 मिनट इसमें आप रैंडम ले क्रेयत करते हो विदाउट लॉजिक तो उसमें क्या होता है कि आपकी जो टीम हो फिर इलोजिकल बनते है और आपकी जो एंट्री फीवी है वह भी खत्रे में आ जाती है तो आप जितनी लॉजिकल वे में पर्फेक्ट लाइनप पर टीम क्रेट करते हो और आप सिधे-सिधे आपर इजो टी प्रेडिक्शन का यहाँ रोडेस फेक्टर्स की विद्ट पे टीम मिलती है कस्टम टीम बिलडर के लिवारा और दूसरा जूप्शन हो लिए रिसेंट परफ़ोंस से उसे प्रिफर किया जाता है जब भ्हूंब को टीम बना के लिएगा और थीसरा उप्शन होता है वहोता सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आपने साथ सेलेक्ट के ना तो किस्टम टीम बिल्डर आपको जो भी टीम करेट करके देगा उसके हर इक तीम में आपको साथी प्लेयर नजर आएंगे और अगर आप यहाप पर नीचे चलोगे तो आपको पीक टीम फॉर्मेशन का एक लोज सब्सक्राइब कर सकते हो अगर आपको आपके पूरा पूरा विश्वास देना तो आप यहाप पर सिमिलर टीम के साथ भी जा सकते हो बाकि आपके पास कैप्टेंस सेटिंग का भी लॉजिक होता है एक तो परफेक्ट लाइन आपको टॉप लियर सजिस्ट कर देता है कैप परफेक्टेंस के लिए तो आप सजेस्टेड चूज कर सकते हो और अगर आप डिफॉल्ट के साथ जाना सथे तो डिफॉल्ट का भी आप्शन आपके पास यहाप पर अवेलेबल होता है देखो नंबर आप टीम्स आप सेलेक्ट कर लो उसके बाद आपको जितने टीम्स च लग रहे उन्हें आप रिफ्रेंसस में डाल सकते हो और जो प्लेर आपके लिए मस्टाव कैटिगरी की उनका रेकोर्ड इतना अच्छा है कि आप उन्हें एक भी टिम में मिस्स नी करना चाते है उन्हें आपको अपने टीम में लॉक कर लेना है और कुछ प्लेर इसे को नीचे क्लिक कर देना है आपकी जो टीम कॉंबनेशन से यहां पर बनके आ जाएंगे तो यह कुछ टीम कॉंबनेशन से आप देख लिए इसे ठीक है अब आपको क्या इन्हें कॉपी पेस्ट करना है देखिए बिल्कुल भी नहीं परफेक्ट लाइन अपको डिस्रिप् सब्सक्राइब कर लेगी लिंक इंदर डिस्क्रिप्शन आप जाईए इसे अभी इंस्ट्रॉल कर लीजे और अगर आप फैंटसी खेल रहे हो तो एक लोजिकल वे में अगर आप अपने टीम क्रेट करना चाते तो यह जगा आपके लिए सबसे बेस्ट है पाकि फुड़ा आपको थोड़ा सभी इंफॉमेटियों लगाओ तो इसे लाइक जरू कर देना चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को आपको सब्सक्राइब भी कर लेना है तो चलिए मिलते कर लोड़े में तब तक के लिए खुश रहिए मस्कुराते रहिए